Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए 40 से ज़्यादा पॉलिटिक्स, Indian polity के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। प्लीज़ शुरू से लास्ट तक video को देखें और यहाँ पे आंसर की कहीं पे लिखा हुआ नहीं है, मैं आपको ड्रॉ करूँगा और मैं वॉइस से आपको बताऊँगा इन सारे क्वेश्चन का आंसर। तो प्लीज़ शुरू से लास्ट तक video देखें। video पसंद आए तो लाइक करें और इसे शेयर करें और प्लीज़ चैनल को Subscribe करें, क्योंकि मैं ऐसी और बहुत सारे जानकारी वाली video लेकर आपके सामने आता रहूँगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आज का, in which general election for the first time the voting age was exercise age of 18 years, यानी कि किस इलेक्शन में वोटिंग एज 18 साल का किया गया था। तो सबसे पहले बात हमें याद जो रखना है इसमें कि सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट जो कि 1988 में हुआ था, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट किस साल हुआ था पास? 1988 में। उस साल अमेंडमेंट करके वोटिंग एज को रिड्यूस किया गया था 21 ईयर से 18 साल, यानी कि 21 साल से 18 साल घटाया गया था। सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट साल था 1988। बट क्वेश्चन यहाँ कुछ और है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि किस जनरल इलेक्शन में पहली बार 18 साल के युवक जो थे वो वोट दे पाए थे। तो उसका आंसर होगा, राइट आंसर will be 1989, यानी कि 1989 के इलेक्शन में फर्स्ट टाइम लोग 18 साल की उम्र में वोट दे सके थे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। What is the correct chronological order of creation of Assam, Nagaland, Goa and Mizoram? यानी कि कौन सा स्टेट पहले बना था उसे क्रोनोलॉजिकली हमें सजाना पड़ेगा। तो इसमें क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ये है कि सबसे पहले असम बना था, उसके बाद नागालैंड और उसके बाद आपका मिजोरम बना था थर्ड नंबर पे, एंड सबसे लास्ट में गोवा। यानी कि करेक्ट क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर होगा असम, नागालैंड, मिजोरम एंड गोवा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। The concept of fundamental duties of Indian constitution was borrowed from which country? किस कंट्री से फंडामेंटल ड्यूटीज़ का कॉन्सेप्ट बोरो किया गया है? तो हमें पता है कि ये बोरो किया गया है यूएसएसआर से। अगर ऑप्शन में यूएसएसआर है तो ये लिखे और नहीं तो रसिया आंसर हो, ऑप्शन में होगा। दोनों ही आंसर करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है which article deals with the removal of the chairman of और any other member of a public service commission. Public service commission के चेयरमैन को हटाने से या उसके मेंबर को हटाने के लिए कौन सा आर्टिकल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है? तो ये आर्टिकल 317 है। आर्टिकल 317 बहुत इंपॉर्टेंट है, यूपीएससी है और पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में इसमें बात कही गई है। Next question, The executive authority of a state is vested in, यानी कि किसी भी स्टेट का एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी किसके हवाले किया गया है, तो ये हमें पता है गवर्नर होते हैं जिनके अंतर्गत एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी दिया गया है। और यहाँ से रिलेटेड एक क्वेश्चन हमें याद कर लेना चाहिए कि ये कौन सा आर्टिकल है जिसमें एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के बारे में बात किया गया। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि गवर्नर किस आर्टिकल में बोला गया, ये हमें याद रखना चाहिए। तो गवर्नर आर्टिकल 153 में कहा गया है। और अगर ये क्वेश्चन है कि एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी स्टेट का गवर्नर के पास है, ये कौन सा आर्टिकल है, तो इसका आर्टिकल है आर्टिकल 154। तो दोनों बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अ जज of the Supreme Court and High Court can be removed from his position by the, यानी कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को कौन हटा सकता है। तो यहाँ बहुत सारा ऑप्शन होगा, तो याद रखना कॉम्बिनेशन हमें जानना होगा। ये, ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में इसका पर्टिकुलर आंसर होगा, स्पेसिफिक आंसर प्रेसिडेंट। ठीक है, याद रखिए प्रेसिडेंट है जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज को हटा सकते हैं। बट प्रेसिडेंट कब हटाएंगे? जब हमारे पार्लियामेंट पास करेगा कोई रिजोल्यूशन हटाने के लिए, तभी हटा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट के रिमूवल के, सुप्रीम कोर्ट के जज के रिमूवल के बारे में किस आर्टिकल में बात किया गया है? आर्टिकल 124 में। तो अल्टीमेट अथॉरिटी प्रेसिडेंट की साइनिंग के पावर के बाद ही किसी जज को हटाया जा सकता है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। By which article of the Indian Constitution the candidate contesting for election of Vice President of India must have 35 years of age? यानी किस कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल में कहा गया है कि वाइस प्रेसिडेंट का जो एज होगा, मिनिमम एज, वो 35 इयर्स होना चाहिए। तो क्या आपको पता है कि इनका कौन सा आर्टिकल है? तो ये आर्टिकल 66 है। और मोर स्पेसिफिक अगर पूछा जाए तो आर्टिकल 66 सब क्लॉज 3 में कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, what is the current age of retirement of जजेज of Supreme Court and High Court respectively in India. तो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज का रिटायरमेंट एज क्या है और हाई कोर्ट के जज का रिटायरमेंट एज क्या है। तो सुप्रीम कोर्ट के रिटायर जज के रिटायरमेंट एज है आपका 65 ईयर्स और हाई कोर्ट के जज का एज है 62 ईयर्स। 65 में हाई सुप्रीम कोर्ट के जज रिटायर करते हैं और हाई कोर्ट के जज 62 ईयर्स में रिटायर करते हैं। अगर आर्टिकल पूछ दिया जाए कि सुप्रीम कोर्ट के जज रिटायर करने का आर्टिकल किस में है, तो रिमूवल जिस आर्टिकल में है उसी आर्टिकल में उनका डेट ऑफ रिटायरमेंट भी बताया गया है। यानी कि आर्टिकल 124 सब क्लॉज 2 में रिटायरमेंट डेट बोला गया है सुप्रीम कोर्ट के जज का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Which parts of the constitution explicitly mention that India is a secular state? India एक सेकुलर स्टेट है, ये किस पार्ट में साफ तौर पे कहा गया है? तो ये हमें पता है कि ये कहाँ पे लिखा हुआ है, हमारे प्रियम्बल में लिखा हुआ है। प्रियम्बल में सोशलिस्ट सेकुलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के बारे में बात कही गई है, यानी कि सेकुलर वर्ड ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं पे नहीं था, लेकिन आफ्टर फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के बाद सेकुलर वर्ड ऐड किया गया था। अगला question, which word has not been written in the preamble of Indian constitution? So the options may be many, but Indian words has not been mentioned anywhere in preamble. अगला क्वेश्चन है कि on which date Indian constitution is implemented? Indian constitution किस डेट को इम्प्लीमेंट किया गया था? Very simple question, don't get confused. It was implemented on twenty six November 1949. Twenty six November, twenty six January 1950 से हमारा कॉन्स्टिट्यूशन चालू हुआ था, लेकिन उससे पहले ही बहुत सारे प्रोविज़न को इम्प्लीमेंट कर दिया गया था। Let's move to the next question. Which committee was related with K M Munshi? K M Munshi किस कमेटी से जुड़े हुए थे? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट कमेटी था, that was constitutional draft committee. Constitutional draft committee के ये एक मेंबर थे और this committee was headed by doctor Bhimrao Ambedkar. अगला question very important, which year is related to Berubari case? Berubari एक टेरिटरी था पश्चिम बंगाल में, वेस्ट बंगाल में, जिसे उस टाइम के पाकिस्तान को दिया गया था। तो इस पे सुप्रीम कोर्ट ने एक केस में, सुप्रीम कोर्ट में एक सुनवाई हुआ था जिसे बेरूबाड़ी यूनियन केस कहते हैं, और उस, उस साल था 1960। Next question, what is the true meaning of word of secular? तो सेकुलर वर्ड का असली मीनिंग क्या है? तो it, this, this word can be interpreted in many ways, but one of the most authentic or most, uh, well agreed, uh, word, uh, meaning of the secular is that the state has no religion, that the government, whether what, uh, all religions are equal in the eyes of the government, and government will not discriminate between anyone, because the primordial or the main, uh, identity before a state is citizenship. Whether I am Hindu or Muslim, state should not get concerned with it. State should treat us just like a, any other citizen. Okay, let's move to the next question. What is the meaning of social equality in the Indian Constitution? Indian Constitution में social equality का meaning क्या है? तो social equality के बोलने का यहाँ तात्पर्य ये है, equal opportunities for all section of the society, यानी कि हमारे समाज में जो भी सेक्शंस हैं, अमीर गरीब जो भी बराबर हैं या छोटे या कोई भी जाति हो, कुछ भी हो, उनको एक समान अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेंगे government, whether it's in education, health care, everywhere. Who um, next question, who among the following said that the preamble of the Indian Constitution is the key note of the Constitution? Preamble जो हमारा है वो की नोट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। ये किसने कहा था? ये बहुत ही फेमस पॉलिटिकल कमेंटेटर है आर्नेस्ट बार्कर। आर्नेस्ट बार्कर ने ये बात कही थी, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the language of preamble of Indian Constitution is taken from which constitution? यानी कि हमारे प्रियम्बल प्रस्तावना की जो भाषा है वो किस कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है? तो that has been borrowed from Australia, Australian constitution से लिया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। By which constitutional amendment Sikkim became a state of India? It is thirty six amendment 1975। अगला question, in which state the Sattanathan commission recommended to introduce the creamy layer? Creamy layer का कॉन्सेप्ट हमें पता है कि ओबीसी या ओबीसी के लिए वेस्ट बंगाल में at present it is 8 lakh rupees. If you have income more than 8 lakh rupees then you will not get benefit of other backward classes और OBC certificate. So this concept was introduced in which state first and on the recommendation of Sattanathan Commission. This was introduced in the state Tamil Nadu. Next question, which schedule of the constitution provides the constitutional immunity? Sorry, which schedule of the constitution provides the constitutional immunity to a particular law? यानी कि उस लॉ को कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी है। कॉन्स्टिट्यूशनल इम्यूनिटी का यहाँ मतलब है कि उसका जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। तो सिर्फ एक ही शेड्यूल है, दैट इज नाइन्थ शेड्यूल। यानी कि नाइन्थ शेड्यूल में अगर किसी लॉ को रखा जाए तो उसका constitutional review, sorry judicial review नहीं कर सकेगा कोई भी। दैट्स वाई जमींदारी लॉज या लैंड रिफॉर्म्स लॉज को इसी शेड्यूल में रखा गया था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who works as the chairman of the zonal council? Zonal council के चेयरमैन कौन होते हैं? तो जोन, जोनल काउंसिल के चेयर होम मिनिस्टर होते हैं। Home minister of India, who is the present home minister of India? It is Shri Rajnath Singh. Next question, which court has, sorry, which court has maximum number of sanction जज इन इंडिया? किस सुप्रीम हाई कोर्ट में सबसे ज़्यादा जजेज हैं? तो we know that constitution is silent on the number of जजेज इन हाई कोर्ट। यहाँ जो क्वेश्चन है, बहुत सारे हमारे यहाँ सुप्रीम हाई कोर्ट है, उसमें सबसे ज़्यादा जजेज जो हैं वो इलाहाबाद हाई कोर्ट में है।
Allahabad high court Uttar Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, doctor B R Ambedkar was elected to the constituent assembly from which state of India? किस स्टेट, किस स्टेट से doctor B R Ambedkar constituent assembly में चुन कर गए थे? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में, कुछ कुछ एग्जाम में पूछा जा चुका है। So it is the high probably this question may be repeated again. So actually B R Ambedkar was elected from Bengal province. Bengal province से वो चुन कर गए थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में। बट बड़ी मज़ेदार खबर बात है कि हमें पता है कि जब बंगाल प्रोविंस का बंटवारा हुआ था तो आधा बंगाल बांग्लादेश बन, यानी कि उस टाइम का पाकिस्तान में चला गया था, ईस्ट पाकिस्तान में, और आधा बंगाल जो था वो वेस्ट बंगाल के नाम से जाना जाने लगा। तो वेस्ट बंगाल से वो चुन, वो चुन कर जिस पार्ट से आए थे वो पार्ट चला गया बांग्लादेश, पाकिस्तान में, इसलिए उनकी मेंबरशिप खत्म हो गई थी। तो उन्हें डॉक्टर बी आर अंबेडकर को सेकेंड टाइम फिर उन्हें री इलेक्ट किया गया था। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सेकेंड टाइम उन्हें किस स्टेट से री इलेक्ट किया गया था। तो सेकेंड टाइम उन्हें महाराष्ट्र से री इलेक्ट किया गया था। तो याद रखिए, पहली बार वो बंगाल से गए थे, बंगाल से प्रोविंस से, और सेकेंड टाइम उस टाइम के महाराष्ट्र यानी कि बॉम्बे प्रोविंस से गए थे। तो बॉम्बे भी याद रख सकते हैं, बॉम्बे प्रोविंस या महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, in which year high court of judicature for north western province at Agra was established? It was established in the year 1866। On which date a separate constituent assembly was set up for Pakistan? हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कब बना था? नाइन्थ दिसंबर को हमारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली चालू हुआ था, लेकिन पाकिस्तान चूँकि बंटवारा की बात चल रही थी तो वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली उनका अलग बना था। तो सबसे पहली बात याद रखना है कि इंडिया का जो पार्टीशन हुआ है that has been on the Mountbatten plan. और माउंटबेटन प्लान कब, कब अनाउंस किया गया था? That was announce on third June 1947। तो थर्ड जून 1947 को ही कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ऑफ पाकिस्तान भी बना था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है कि which article of Indian constitution dealt with the appointment of attorney general of India. तो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के आर्टिकल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसे, आर्टिकल 76। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Who is the highest legal officer of the union government of India? Union government of India का सबसे हाईएस्ट लीगल ऑफिसर कौन है? Again same attorney general of India. क्या आपको पता है कि अभी के अटॉर्नी जनरल कौन है? तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में इसे कमेंट करें।
To be next question, to be eligible for appointment as Attorney General of India, a person must possess the qualification prescribed for a, किसी पर्सन को अगर अटॉर्नी जनरल बनना है तो उनके लिए कौन कौन सी क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है, किस क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है, तो वो उन्हें he should be eligible to be a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी कि एक जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट के लिए जो भी क्वालिफिकेशन लगता है, that's qualification are necessary for being appointed as Attorney General of India. Next question, who prepared the preamble of Indian Constitution? Indian Constitution का प्रियम्बल किसने तैयार किया था, तो क्या आप बता सकते हैं? तो मैं बता देता हूँ कि प्रियम्बल जो है actually that is the short version of objective resolution, and objective resolution was prepared was prepared by Pandit Jawaharlal Nehru, and that preamble, sorry, objective resolution was introduced on 13th December 1946, which got passed by Constituent Assembly on 22nd July 1947. Very important, all these three imp-, information are important. Inclusion of the word fraternity was proposed by, fraternity word हमारा कहाँ यूज़ किया गया, सबसे पहले ये क्वेश्चन एक बन सकता है, तो फ्रैटर्निटी वर्ड हमारे प्रियम्बल में यूज़ किया गया है। और फ्रैटर्निटी एक और क्वेश्चन बन सकता है कि फ्रैटर्निटी वर्ड जो है ये कहाँ से बोरो किया गया है, तो that has been borrowed from, um, France, France से ये बोरो किया गया है। But question here is inclusion of the word fraternity is proposed by, यानी कि फ्रैटर्निटी वर्ड एक होना चाहिए, ये प्रपोजल किसने दिया था, तो that proposal was given by doctor B R Ambedkar. अगला क्वेश्चन है कि in which case the Supreme Court held that preamble is not a part of the constitution. सबसे पहले बात अभी याद रखें आप कि प्रियम्बल जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। At present view is that preamble is part of the constitution, but Supreme Court ने एक केस में कहा था कि प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट नहीं है। वो कौन सा केस था, तो वो केस कोई और नहीं था, that was Berubari case 1960। Berubari case में ही उन्होंने कहा था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which committee, which committee of the Constituent Assembly was not headed by Doctor Rajendra Prasad? तो option, according to option you can answer it, uh, but remember which committee, if the question had been which committee was headed by Rajendra Prasad, so one of the important committee which asked, which is asked in many examination was that flag committee. Flag committee was headed by Doctor Rajendra Prasad.
Next question, from which date the citizenship, election, provisional parliament, temporary and transitional provisions were given effect by Indian Constitution? Indian Constitution में टेम्पोररी पार्लियामेंट ये सब के बारे में कब से इसको चालू किया गया था? तो याद रखिएगा, it was begin on 26 November 1949। जिस दिन हमारा कॉन्स्टिट्यूशन को शुरू किया गया था उसी दिन इसे चालू किया गया था। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। <clears throat> Once a budget has been presented in parliament, the government has to get all money bills related to the union budget passed within. एक बार जब पार्लियामेंट में बजट पेश किया जाता है तो ऑल मनी बिल जो यूनियन बजट से है उसे कितने दिनों के अंदर में पास करना पड़ता है? तो that is passed within 75 days. अगला question, the first two state in India which establish Panchayati Raj in 1956। तो पहले सबसे पहला स्टेट अगर क्वेश्चन में आएगा कि सबसे पहला स्टेट कौन था जहां पंचायती राज हुआ था, तो that was Rajasthan. Rajasthan was the first state and it was implemented in Nagaur district of Rajasthan. लेकिन क्वेश्चन यहाँ के फर्स्ट टू स्टेट, तो Rajasthan was the first state and the second state was Andhra Pradesh. तो Rajasthan and Andhra Pradesh was the first two state. अगला क्वेश्चन है, which political party of India has an election symbol almost, almost close to the election symbol of Republican Party of the United States of America? Bharat के कौन से पॉलिटिकल पार्टी का सिंबल और अमेरिका की रिपब्लिकन पार्टी का सिंबल सेम है? तो can you answer? It is Bahujan Samaj Party. Both have elephant as a symbol. So elephant is the common symbol of both Republican Party and Bahujan Samaj Party. Please remember, Bahujan Samaj Party is a national party in India. Next question, by which amendment of the Constitution the territories of Goa, Daman, Diu were incorporated in the Indian Constitution? Indian Constitution में गोवा, दमन, दीव को किस अमेंडमेंट के तहत इनकॉर्पोरेट किया गया था? तो ये that was incorporated through 12th Constitution of India in the year eighteen, sorry, uh, I just forget the year, it must be 1862 I think. Uh, sorry, uh, it was introduced in the yes, in, sorry, 1962. Next question, the Vice President of India is elected by the Electoral College consisting of the members of. Vice President को कौन इलेक्ट करता है? The member of Rajya Sabha and plus member of Lok Sabha. Here both elected members and both nominated and elected members both participate in the election of Vice President of India. How many members are elected in the Lok Sabha from the Union territories according to the constitutional provision? तो हमें पता है लोकसभा में 545 मेंबर्स जाते हैं, उसमें से 20 मेंबर्स, 20 मेंबर्स जो हैं वो यूनियन टेरिटरी से इलेक्ट होकर जाते हैं। During the proclamation of emergency is in operation, the term of Lok Sabha may be extended at a time for a period not exceeding, यानी कि जब लोकसभा, जब नेशनल इमरजेंसी हो तो लोकसभा के टेन्योर नॉर्मली 5 साल होता है, लेकिन लोक इमरजेंसी के टाइम में इसे एक, एट ए टाइम एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, फिर उसे एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है। तो एट ए टाइम उसे एक साल से ज़्यादा नहीं बढ़ाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, procedure for the amendment of the constitution is taken from which country. यानी कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट होता है अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 368, ये किस कंट्री से बोरो किया गया है? That has been borrowed from South Africa. Please remember it, very important. The question number next question, uh, it has been borrowed from Sou-, South Africa. Next, let's move to the next question. The concept of federal system in Indian Constitution is taken from which country? We know that India is a federal country. There is a center and there are many, uh, state, and they both share power with each other, legislative power, judicial power and executive power, financial power. But this system has been borrowed from which country? So this has been borrowed from Canada. Next question, and the emergency provision in Indian Constitution is taken from which country? Please be careful in this question. Here the question is, emergency provision जो है वो किस कंट्री से बोरो किया गया है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंडिया में जो इमरजेंसी प्रोविज़न है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से बोरो किया गया है। बट अगर क्वेश्चन में कंट्री लिख दें तो उस टाइम में जर्मनी होगा। Though this is not the right answer, because Germany से जो बोरो किया गया है that has been borrowed, that is borrowed is suspension of fundamental right during emergency. That has been borrowed from Germany, not emergency itself. Emergency power has been borrowed from Government of India Act 1935. But in the competitive exam, if there is no option like Government of India Act 1935, then go for Germany. Next question. The President of India can nominate how many members in Lok Sabha and Rajya Sabha respectively? पता है हमें लोकसभा एंड राज्यसभा दोनों में नॉमिनेटेड मेंबर्स भी होते हैं और इलेक्टेड मेंबर्स। तो लोकसभा में नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं 2 एंड राज्यसभा में नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं 12। तो कभी-कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि प्रेसिडेंट पार्लियामेंट में कितने मेंबर्स नॉमिनेट करते हैं, तो बहुत सारे स्टूडेंट 12 लिखते हैं, लेकिन क्वेश्चन पूछा था कि पार्लियामेंट में कितने नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, तो उस टाइम में 2 एंड 12 दोनों होगा, यानी कि equal to 14, 14 members total parliament में नॉमिनेटेड होते हैं। Please remember this minute details.
Next question, the jurisdiction covering the Andaman and Nicobar Islands fall under which supervision of which high court? यानी कि अंडमान निकोबार आइलैंड का ज्यूरिसडिक्शन किस हाई कोर्ट के अंदर है? ये कैलकाटा हाई कोर्ट के अंदर है। कैलकाटा हाई कोर्ट और उसका एक बेंच अंडमान में भी है, कैलकाटा हाई कोर्ट का, पोर्ट ब्लेयर में। So this was today's question and please like and subscribe the channel and don't forget to press the bell icon. Thank you so much for watching the video. More videos will be uploaded soon, and that's why please subscribe the channel and press the bell icon and don't forget to share and like the video. Thank you so much and please remember me in your prayer.